आज करेंगे कि सो में सो कैसे लाना है उसके बारे में भी हम बताने वाने है तो देखिए इसमें क्या 7 स्टेफ है क्योंकि सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करना है कि आपको पढ़ना है तो क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है वह आपको मालेजे कहीं आप घूमने गए हो सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है सबसे पहला अब सब्सक्राइब क्या पढ़ना है वह तो आपको सब्सक्राइब करना है ठीक है अब क्या पढ़ने के लिए आपको सिलेबस के बारे में भी पढ़ेंगे तो देखिए जदी आप यह टूल कर रहे हैं सबसे पहले आपको यह प्रायरूटी देना होगा कि सिलेबस के अपको पढ़ना है ठीक है और इस सिलेबस में आपको एकनोमिक्स में कितना देना है इंगलिस में कितना देना है तो हुसको बैशिस आपको यहं मानकर चालना है। कि आठेक जो हम बनाता जिस तरा से और चार छाब उन अधिकतर बच्चों को देखते हैं जो टॉपर स्टुडेंट राता है उसको देखते हैं वह सो में सो कैसे लाता है वह आप सोचते हैं कभी चलता होगा कि वह कुछ खाता होगा अच्छा चीज तभी तो लाया लेकिन ऐसा कुछ नहीं है बस ऐसा पढ़ाई पर है वह इस सेव आप तुरूल फॉलो करिए और आप भी टोपर बनिए है ना अब देखिए यहां पर क्या है टाम टेवल आपको शेट करना है अब टाम टेवल का प्रेशनल बीडी हम आपको प्रवाइट करेंगे अब यहां पर देखिए चुज करेक्ट भूग अब फोर्थ में क्या है कि अब को प्रेक्ट भूग चुज करना है कि ग्रेक्ट भूग जो आपके स्कूल में चाल रहा है यहां पर एलेवन टॉवल के लिए यह एंसे कोशन भी आता है ठीक है तो यह बोग पढ़िए और जदि आप यह सी एस कोश्टिंग के लिए तो आप जिस इसश्रीट से ध्यान देना है कि देखे कभी-कभी मन में आता है न यह कोई भी इस्टुडेंट है तो जनरली सूचते हैं कि नहीं एक बुक पढ़ने से कुछ नहीं होगा है ना तो वह 2-4-10 बुक पढ़ रहे हैं लेकिन उनका दिमाग में बोली एक बुक का भी कोशन नहीं धसा है ठीक है तो आपको यह देखना दस बुक करने से दस बुक पढ़ने से बेतर होगा कि एक बुक को पूरा बारेकी से नोलेज प्राप्त करना है ना जैसे कहते हैं कि एक कोश्चन को सिखने से बेतर है कि एक कोश्चन को दस बार करेंगे तो उस कोश्चन के बारे में आपको डिपली न तो एक बुक को पढ़ेंगे तो एक बुक को डिपली से पढ़ेंगे तो वह नहीं होगा ठीक है तो एक बुक को पढ़ेंगे दस बुक पढ़ने से बेतर होगा कि एक बुक ही पढ़े ठीक है कि आप कि डिखें यहां पे क्या है कि डेगुलर प्रैक्टीस और चप्रेटर करें अब यह आप प्रैक्टीस करना हो कि और अब कोके बनाते हैं आप जो भी चप्टर पढ़ थेगा बयाद रहेगा नहीं यारे आप यह उपलोड़ में आपIm तो भी भूल जाएगा आपको बस उसी के तरह फोकस करना एक जांपल एक हम लेते हैं आपको समझाने के लिए देखिए मालने जी आप अपने क्लास में या तो 9-10 में कोई सभी दोस्तों के साथ पढ़ते थे ठीक है आपका वहां पर बहुत सारी दोस्त है लेकिन वही दोस्त दोस्तो लाएं किसी तरह कौशण पर होता है ठीक है आपको को देखते रहना पढ़ते रहना तभी आ उस पर ज्,॔र में पर ज्ञ चरब भोग Complex लेक। deadly प्र Scottish अपको करना है और देखिए आबे आपको iC três एकांटेंग ज्स ज्याादा देनाज है किळ वो रिपरजेंट करना बहुत जरूर है जदी आप एकांट में फॉर्मेट कोई बनाना भूल गए फॉर्मेट भी नहीं बनाए तो आपको मार्स वहाँ पर कट जाएगा इसलिए फॉर्मेट में बिशेष ध्यान आपको देना है ठीक है अब देखिए शिक्स में क्या है तो म आपको देते राना है कि आप पढ़े किसी देजिगा जैसे माल लीजे दो चप्टर कभर कर लिए तो चप्टर को आपको टेस्ट देना बीच में कितना मेरे बास याद नहीं है ठीक है वह जानने के लिए आपको क्या मोब पर यहां और होता है जैसे कि आपका जब स्लेट ह हो गया है रहा होता है तो आपने आपको जैज किजी है कि हम किस लेवल पर पहुंचे तो आपको упांचे के लिए खुद की जरूरत होती है और बोले आपको आपसे आपको वह थे नहीं को है नहीं जान सकता है इसलिए आप अपना मेरिट को जाने कि हम किस लेवल तक कहुंचे तो उस मेरिट को जानने का कुछ रूल होता है क्या रूल होता है कि आप देखना है कि आप तो पूरा complete syllabus कर चुके हैं लेकिन पास्ट जो previous year question है जो exam में आया हुआ है उस question को आप solve कर पाते हैं कि उसको देखना और जदी आप solve करते हैं तो देखें किस तरीके से solve करते हैं उसमें और बहतरी तरीका से आप solve किजिए है उसमें जो देखिए जिसे solve करना है तो previous 5-6-7 साल का question कोशन के exam में आता है तो वही सब पर बेस कोशन आता है कुछ उसमें एमांट चेंज कर दिया लेकिन कोशन का तो जो में भी रहता है तो आपको देखना होता है वह यह मोग टेस्ट है जो बोले पास्ट पेपर में भी आपको देखना है देखें में क्या review theory format time अब आप होता है जो आप एक्जाम देते हो तो concept पे होता है जैसे कि देखें यहां पर क्या हुआ कि concept में क्या होता है जैसे कि कोई question दे दिया कि what is accounting तो आप बोलेगा कि यह theory यह theory नहीं है यह आपका concept है आप account पढ़ रहे हैं तो account के बारे में आप क्या जान रहे है उसको आपको solve कर करना है उसको बताना तो यहीं यहां पर देखे review देखें दिकतर देखते हैं आप जब पढ़के जाते problem question आप पढ़के आप पढ़के आए लेकिन वहां पर theory पूछ दिया तो आपका यह जादा प्रेशान हो जाता है मतलब डर जाते तो डरना नहीं उसके लिए आपको क्य प्रेशन करेंगे थियोरियम भी पढ़ेंगे और एक्चुली में वह थियोरी नहीं होता है वह क्या आता है वह concept होता है जिसे कि अभी हम कोई भी चैप्टर आप देखेगा मेरा डिजॉलूशन हो पार्टनर्सिप हो या तो accounting का कोई भी चैप्टर हो तो उस चैप्टर को स से पहले मतलब प्रोब्लम को से पहले हम उसका basic concept पर बात करते है क्योंकि basic concept आप जां जाते हैं तो आपके लिए बहुत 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 बैतर होगा कि उस chapter के बारे में आप knowledge कर चुके है उसके बाद प्रोब्लम बनाएं बनाएं तो यहां पर basic concept भी कॉशन में exam में आता है ठीक है इसलिए देखिए आप जैसे मेरा जितना बैसिक वह बहुत अच्छी तरीके से बारिकी से उसे नौट किया गया उसे त्यार किया गया आप इस कॉंसेप्ट को भी आपने नौट बुक में इसे नौट कर ले और ये एक्जाम में भी आप लिख सकते हैं ठीक है तो यह हुआ आपका रिव्यू ओप फिर देखिए फॉर्मेट पर फॉर्मेट पर आपको विशेश ध्यान देना है कि किस तरह के फॉर्मेट बनता है जानते हैं दूसरा बात है कि आप बना रहे हैं तो याद करने के कोई बात ही नहीं है यहां पर बस प्रैक्टिस करते रहाना प्रैक्टिस किजएगा तो सब सब्सक्राइब करते हैं तो यहां नमबर के बात नहीं है आप कोई भी जगा चल जाए है तो आपको क्या करना है यह जिंदगी में तो आपका फूरा का पूरा सोच पे डिपेंड करते हैं इसलिए आप हमेशा अच्छा सोचे और यह सही सोचे आपका लाइफ सेक्योर हो ज जिन्दगी मिला फिर दुबार हो सकता है कि हम अनुष्र के जनम में फिर से जनम लेंगे ऐसा नहीं हो सकता है तो बस इसको अच्छा से जिए और जब भी जिए तो सर उठा के जिए महनत करिए इसलिए कहते हैं महनत करो इतनी खामोसी से कि सफलता सोर मचा दे महनत करिएगा सफलता सोर मचाएगा ही बस लगे रहे डealit routine फोलो करिए है और यह सतात रूल को फोलो करना भुष जडैरी ए सतॉरा करिएगा तो सब बस stop हो जाइएगा और इसमें गता नहीं है कि सिंक कि हम यह लेवल में हम वह नहीं जानते वह नहीं जानते क्योंकि कोई भी आदमी भी मां के पेट से कुछ शिख के नहीं यहाता है यहीं पर सिखता है वह करता है और अपने आपको पोस्ट पे रिप्रेजेंट करता है ठीक है तो बस यही कहते हैं इस रूल को फोलो करिए थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो इसमें कुछ जदी मिश्टेक होगा तो छबा करें चलिए नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे उसमें आपको टैम टैवल भी बताएंगे ठीक है तो चलते हैं अल्डा बेस्ट पर इक जाम ठीक है चलिए बाइबाइबाइब